Hey guys welcome back to my channel. आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ एक स्लीवलेस princess cut blouse का ट्यूटोरियल। यहाँ पर देखिए मैंने लाइनिंग फैब्रिक और मेन फैब्रिक ले लिए हैं। इन्हें यहाँ पर मैंने प्रिंसेस कट में कट कर लिया है। अगर आपको प्रिंसेस कट के ट्यूटोरियल चाहिए तो ये साइड में मैंने वीडियो दिया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप इसका लिंक देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इसको प्रिंसेस कट में कट कर लिया है और साथ में इन दोनों जो लाइनिंग फैब्रिक और मेन फैब्रिक है उन्हें एक साथ स्टिच कर लिया है। इसी तरीके से देखिए सेम मेजरमेंट के साथ मैंने बैक पार्ट भी कट कर लिया। छः इंच डीप मैंने यहाँ पर गला रखा है। इसके बाद देखिए जो दोनों पार्ट हैं अलग अलग इनको हम यहाँ पर प्रिंसेस सीम जो है इनको यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। ये दो पार्ट में ब्लाउज हमारा हो गया है। फ्रंट में दो पार्ट रहेंगे। फ्रंट पे हम यहाँ पर हुक की पट्टी लगाएँगे। तो यहाँ देखिए दो इस तरह से डेढ़ इंच चौड़ी मैंने पट्टी कट कर ली है। इसको यहाँ पर हम स्टिच कर देंगे दोनों साइड पर। देखिए हुक की पट्टी कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ बेल्ट भी लग गया है। अब यहाँ पर हमें इस तरीके से एक पट्टी को अटैच करना है जो शोल्डर तक जाएगी। तो यहाँ इसके मेजरमेंट के लिए हमें शोल्डर पे मार्क करना है। शोल्डर पे यहाँ पर देखिए चार इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ दोनों साइड पर। आप डायरेक्टली ऐसे भी मार्क कर सकते हैं, मेजरमेंट ले सकते हैं, या फिर आप अलग से बनाकर भी मेजरमेंट ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए यहाँ से मैं मेजरमेंट लूँगी इस तरह से, यहाँ से इस पॉइंट से लेते हुए आपका जितना भी शोल्डर की चौड़ाई है उस हिसाब से। यहाँ पर देखिए मैं एक यहाँ दूसरा तरीका मैं बता रही हूँ। जैसे हमारी नेक है ब्लाउज़ की, एज इट इज़ हम यहाँ पर एक नेक मार्क कर लेंगे। यहाँ देखिए तीन इंच चौड़ी इस तरह से इस लाइन को यहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे। इसके बाद देखिए शोल्डर हम मार्क करेंगे, जितना हमारा शोल्डर है वहाँ पर शोल्डर को हम इस तरह से लाइन को नीचे ड्रॉप करेंगे और इस लाइन पे मैं मार्क करूँगी चार इंच पर। यहाँ से हमें कर्व करते हुए इस लाइन तक जो हमने मार्क किए वहाँ तक हमें लेकर जाना है इस तरीके से। यहाँ पर हम दो लाइन मार्क कर सकते हैं। जो चार इंच पे पॉइंट मैंने मार्क किया था उसके ढाई इंच नीचे मैंने मार्क किया है। यहाँ पे भी देखिए ढाई इंच की पट्टी रहेगी चौड़ाई। यहाँ पर मैंने मार्क किया है दस इंच और नीचे वाले पॉइंट पे यहाँ पे मैंने मार्क किया है ग्यारह इंच, एक इंच ज़्यादा यहाँ नीचे वाला साइड मार्क किया है। इसके बाद देखिए मार्क करने के बाद इस लाइन से करीबन एक सेंटीमीटर ऊपर यहाँ पे मैं मार्क करूँगी इस लाइन के, और इस लाइन के भी एक सेंटीमीटर ऊपर मैं यहाँ पर मार्क करूँगी। इस तरह से इस लाइन को एक्सटेंड करते हुए इस लाइन तक, इस पॉइंट तक हमें मिलाना है। इस पॉइंट को भी हमें यहाँ तक मिलाना है। देखिए ये पट्टी मैंने कट कर ली है लाइनिंग और मेन फैब्रिक की दोनों की, क्योंकि ये फ्रंट ओपन ब्लाउज है, फ्रंट साइड की दो पट्टियाँ रहेंगी और बैक साइड की एक ही पट्टी रहेगी। देखिए पट्टी को हम तीन साइड से इस तरह स्टिच कर देंगे कॉर्नर्स को, और कॉर्नर्स को स्टिच करने के बाद हम इसे पलट देंगे इस तरह से और इसे आयरन कर देंगे। आयरन करने के बाद यहाँ पर देखिए इस पट्टी को हम अटैच कर लेंगे हमारे ब्लाउज से। बैक पार्ट पर देखिए इस तरह से हम इसे पट्टी को अटैच कर लेंगे जिस तरह से हमने मार्किंग की थी चार इंच पर शोल्डर पे। आगे वाले पार्ट को इस तरह से अटैच करेंगे और इस तरह साइड में इसको अटैच कर देंगे दोनों पार्ट को। फाइनल लुक इसका कुछ इस तरीके से है। आप इसे किसी भी crptop की तरह या गाउन में इस स्लीव को यूज़ कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। Do like, share and subscribe to my channel. Thank you.